हेलो बच्चों आज आपकी तीसरी अधे पढ़ेंगे और ये है पेज नमबर 20 में साहसी स्वाती तो एक स्वाती एक लड़की का नाम है और इस बिशेय पर हम क्या सिखेंगे एक बिशेय में और ये इसको पढ़ते हैं ये पार्ट साहितिक प्रसंग पर आधारी थे इसमें स्वाती नामक एक साहसी लड़की की कहानी है जिसने अपने साहपाथिन को पानी में डूपने से बचाया साहसी सिच्ष्य स्वाते की कहानी से हमें यह सिच्ष्य मिलती है कि कतिनाई के समय हिमَّत और सुझ बूस्थे काम लेना चाहिए तो बच्चों इस कहानी को पढ़कर हम यह सिच्चिया इसमें है कि स्वाती नाम की एक लड़की है जो की बहुत ही हिम्मती है और बुद्धिमान है तो इस विशे में उसने ऐसा क्या किया था चलिए हम करते हैं तो पाट साला में एक नहीं बालिका ने प्रवेश लिया फिर वे स्वाती से बोली स्वाती तुम्हें इस कक्षा की लड़कियों से पता चल जाएगा कि वे कौन-कौन से पाट पढ़ चुकी है तुम इनकी साहयता से उन पाटों को तेयार कर सकती हो तो पाट साला मतलब विड्याले में एक नहीं लड़की आती है ऐडंमिशन लेती है प्रवेश मतलब अड़मिशन लेना तुम्हें तो प्रवेश लेती है वह तो अध्याफिका कक्षा के बाकि जो उसकी सहपातीन है उसके जाओ साथ जो पढ़ती हैं उनसे उसका परिचए करवाया और उससे कहा कि अपनी सहपातीन से जो उसके बारे में पता कर ले ठीक है तो स्वाती सुन्दर थी वो चुप-चुप सी रहती थी उसकी कंशा की लड़कियां उससे मित्रता करना चाहती थी परन्तु वह उनसे दूर दूर ही रहती लड़कियों को लगा कि स्वाती बहुत गमंडी है अथा उन्होंने उसकी और ध्यान देना छोड़ दिया तो बच्चों स्वाती बहुत सुन्दर थी ठीक है और चुपचा भी रहती थी क्योंकि वो नहीं आई थी तो उसकी जो कक्षा की लड़कियां थी उन्हें ऐसा लगने लगा कि वो बहुत गमंडी है इसलिए वो बात नहीं करती है तो उन्होंने भी उस पर ध्यान देना छोड़ दिया एक दिन पाट साला में बच्चों को पिकनिक पर ले जाने का निश्चे किया गया पिकनिक का स्थान एक जील को चुना गया जील का बात बरन बहुत आकर सकता पहाडी स्थान और फूलों की भरमाद इस थल की सुन्दरता में चार चांद लगा रहे थे तो एक दिन बच्चों को पिकनिक ले जाने का निश्चे किया गया तो उनको एक जील के किनारे पिकनिक उन्हें ले जाया गया ठीक है तो बहुत सुन्दर ही वातावरान महाँ पर और अन्य लड़कियों ने सोचा की स्वाती पिकनिक पर नहीं जाएगी परंतु पिकनिक के दिन स्वाती ही सबसे पहले विद्याले के द्वार पर खड़ी थी तो सबने सोचा की स्वाती तो घमंडी है वो पिकनिक पर नहीं जाएगी वो किसी से नहीं मिलती जुलती है लेकिन पिकनिक के दिन स्वाती ही वो लड़की थी जो पहले विद्याले पहुँच चुकी थी पिकनिक जाने के लिए तो सभी लड़कियां और अध्यापिकाई बस में बैठकर पिकनिक स्थल पहुँच गई एक अच्छा स्थान देखकर अध्यापिकाई ने दरिया विच्वा दी कुछ लड़कियां वहां बैठकर हसी मजाग करने लगी और कुछ घूमने के लिए निकल गई तो स्वाती आज भी अपनी सहपार्ठीनों से अलग अकेली गूम रही थी वो एक फूल के पोधे के पास बैठ गई तो आज भी अकेली पिकनिक के दिन पर भी वो अकेली ही थी, अकेली गूम रही थी और एक फूल के पोधे के पास बैठ गई वो, अचानक धप की आवाज हुई और एक चीख गूंज उठी, स्वाती उठकर तेजी से आवाज की और तोड़ी जैसे ही वो पोधे की पास बेठी फूल की, तो उसे एक आवाज सुनाई दी धप करके, ठीके तो उसने वो आवाज सुनी और उस आवाज की और वो जाकत देखने लगी की वो आवाज क्या है जील के किनारे उसे एक लाल कपड़ा दिखाई दिया वो उधर ही दोडने लगी, जील के पास पहुंचते ही उसे बचाओ बचाओ की आवाज सुनाई दी तो जैसे उसने आवाज जो उसने पिछा किया और गई तो देखा कि कोई बचाओ बचाओ चिला रहा है तो उसने देखा कि उसकी कक्षा की एक लड़की नीरू जील में गिर पड़ी है जील में उस्थान पर पानी कम और कीचट अधिक थी वो भाग दलदल बना हुआ था वहाँ पहुंचका स्वाती ने नीरू से कहा नीरू घबराओ मत मैं अभी किसी और को बुला लाती हूँ परन्तो नीरू हाथ पाउं पटक रही थी स्वाती ने एक अंक्ष्यन सोचा उसने अपने थेले से चाकू निकाला और पास की बेल काटने लगी उसने उस कटी बेल को नीरू की और फेंका स्वाती चिल्लाई इसे दोनों हाथों से कसकर पकड़ लो नीरू तो नीरू ने बेल पकड़ ली स्वाती उसे अपनी और खींचने लगी इस काम में स्वाती के हाथ जगह जगह से कटने लगे उसका कुर्ता भी फट गया परन्तु उसने हिम्मत नहीं हारी वो नीरू को अपनी और खींचती रही बीच बीच में वो बचाओ बचाओ भी चिल्लाती रही उसकी बचाओ बचाओ की आवाज सुनकर अध्यपिका और अन्य लड़कियां भी वहाँ पोंच गए चोकिदार भी आ गया उन्होंने स्वाती के हाथों से बेल लेली और वे नीरू को अपनी और खींचने लगे नीरू घिसरती हुई सुखी जमिन पर आगी तब तक स्वाती पसीने से तरवतर हो चुकी थी वो निडाल होका जमिन पर गिर पड़ी अध्यापिकाने स्वाती इके मुँपर पानी के छींटे मारे तब वो होस में आई सभी लड़कियां और अध्यापिका स्वाती को प्रसंसा की द्रिष्टी से देख रही थी अध्यापिकाने स्वाती को सावासी दी नीरु ने स्वाती को धन्यवाद देते हुए कहा अज तुम न होती तो मैं अपने प्राणों से हाथ धो बेड़ती हम तो तुम्हें घमंडी समझती थी पर तुम सच्ची मित्र निकली स्वाती ने सर्माते हुए कहा नहीं ऐसी बात नहीं है मुझे किसी से बात करने में संकोच होता है तभी एक लड़की बोल पड़ी तब तो हम तुम्हें सर्मीली कहा करेंगी सभी लड़कियां ठाका मार कर हस पड़ी तो देखा बच्चों जो कि स्वाती थी वहोती सर्मीली थी इसलिए वो किसी से मिलती जुलती नहीं थी लेकिन उसने एक लड़की की जान बचाई नीरू की जान बचाई तो उसने हिम्मत दिखाई और अपनी सहपाटिन नीरू की जान बचाई और सब बच्चे उन्हें पता चल गया कि स्वाती एसल में बहुती अच्छी लड़की है लेकिन सर्माती है इसलिए सब ने उसे सर्मीली कहकर बुलाने का निश्चे किया ठीक है बच्चों तो इस कहानी को आप पढ़ लीजिए और उसके बाद हम प्रस्न उत्तर पर चलेंगे थैंक्यू